अस्सलाम वालेकुम, this is Amir Hanif. Hope आप सब खैरियत से होंगे। कुछ डिस्कस करना था, कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन करना था कि V P S क्या होता है, हमें वर्डप्रेस के लिए V P S क्यों यूज़ करना चाहिए, हमें दूसरी होस्टिंग कंपनीज क्यों यूज़ करनी चाहिए। तो स्क्रीन पे आपको शो हो रहा होगा, मैंने कुछ आपके लिए एक सीरीज़, एक ट्यूटोरियल तैयार किया है जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे कि आपके लिए क्या ज़्यादा बेनिफिट है और क्या बेनिफिट नहीं है। आ, कुछ आ, दोस्तों को, कुछ व्यूअर्स को सब कुछ मालूम होगा कि V P S क्यों ज़रूरी है, क्यों नहीं। ये बिल्कुल बेसिक सा एक मॉडल है, एक बिल्कुल बिगिनर्स जो है उनके लिए बहुत आ, समझने के लिए उनके लिए अच्छा हो जाएगा, उनको एक उनका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा, चाहे वो वर्डप्रेस में काम करें, चाहे वो कोडिंग कर रहे हैं H T M L, C S S, चाहे वो जावास्क्रिप्ट यूज़ करके वेबसाइट डेवलप करें, चाहे वो पी एच पी में डेवलप कर रहे हैं, चाहे वो बैक एंड में काम करें या फ्रंट एंड में काम कर रहे हैं, तो ये मैटर नहीं रखता। हमने सिर्फ यहाँ पे डिस्कस करना है कि V P S क्या और हमें क्या चीज़ यूज़ करनी चाहिए। तो V P S को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने कुछ आपके लिए प्रेजेंटेशंस तैयार किए, तो उसको आपको लोगों के साथ शेयर करने लगूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं और ये वीडियो पहली बार देख लिया तो please don't forget to subscribe my channel and hit the like button. और अगर आप पहले से सब्सक्राइबर हैं, हमारी फैमिली मेम्बर हैं, तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। आपके एक लाइक से हमारे दिल को हौसला अफजाई मिलती है, हमें थोड़ा सा मोटिवेट हो जाते हैं कि और वीडियो ऐसे कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आ सकें। तो thank you very much. अभी हम देख लेते हैं कि वर्डप्रेस, मैंने मैं, मैं बेसिकली वर्डप्रेस के लिए होस्टिंग प्रोवाइड, यानी वर्डप्रेस में आप कैसे अपनी वेबसाइट्स क्रिएट कर सकते हो, उन्हें कैसे होस्ट करने हैं, तो हमने वो देखना है। इसलिए मैंने वर्डप्रेस को ज़्यादा फोकस रखा है, क्योंकि अगर आपके पास एक सी एम एस है ऑलरेडी तो आपको क्या ज़रूरत है कि आप एक कोडर हायर करें और उससे अपनी अपनी वेबसाइट्स तैयार करवाएं और फिर उसको लॉन्च करें। इसमें आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। जब ऑलरेडी आपके पास एक है प्लेटफॉर्म तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं ईजिली, आप अपने जो वेबसाइट्स है उसे क्रिएट कर सकते हैं और आप वर्डप्रेस से ही बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। तो हमारे यहाँ पे मेन मकसद क्या है, पैसे कमाना, कि आप कुछ भी काम सीखें तो उससे पैसे कमा सकें। तो वर्डप्रेस से भी आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। आप इसमें ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकते हैं, अली अली ड्रॉपशिप का ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकते हैं, शॉपिफाई का स्टोर क्रिएट, वो वर्डप्रेस में नहीं होता लेकिन वूकॉमर्स का आप कर सकते हैं। तो फिर आप इनके पर फिर थीम्स क्रिएट कर सकते हैं, फिर आप लेआउट क्रिएट करके उनको सेल कर सकते हैं। अभी मैं डीवी यूज़ कर रहा हूँ तो डीवी में लेआउट्स में मैं सेल कर रहा हूँ, तो उससे भी अर्निंग कर रहा हूँ। बात तो यहाँ पे आ जाती है कि हमने एक काम सीख के उसे अपने यूज़ में कैसे लाना और अर्निंग कैसे स्टार्ट करनी है। हमारा जो मेन मकसद है अर्निंग कहाँ से आएगी। तो यहाँ पे पहले V P S का सेटअप जो है वो उसको क्लियर कर लेते हैं। Setup setting up a V P S online tutorial one, digital ocean से, वल्टर से, कॉन्टाबो से, ये तीन बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं मेरे हिसाब से जिनको मैं देख रहा हूँ। तो अगर आपको कोई और लगता है तो वो आप है। तो ये मेरे हिसाब से ये digital ocean, वल्टर, कॉन्टाबो ये आपको V P S hosting जो है वो प्रोवाइड करते हैं। और आपके पास दूसरी जो कंपनीज हैं होस्टिंग कंपनीज, वो आपको जो शेयर्ड होस्टिंग प्रोवाइड करती हैं, हम उनको भी डिस्कस करने लगे हैं। digital ocean थोड़ी सी ये इसमें ये है कि थोड़ी सी आपको लिनक्स कमांड आ जाए, लिनक्स कमांड थोड़ी सी आप यूज़ करके अपनी मल्टीपल वेबसाइट्स जो हैं, फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास मेरी पंद्रह सोलह वेबसाइट्स हैं तो पंद्रह सोलह वेबसाइट्स के लिए मैं एक शेयर्ड होस्टिंग अलग अलग परचेज नहीं कर सकता। तो उसके लिए आप देखें कि यहाँ पे देखें what is a V P S, V P S क्या है। तो V P S को समझने के लिए एक कंप्यूटर है जो आपका पड़ा होता है किसी कंपनी में, तो जो वो है शेयर्ड होस्टिंग है, virtual private server है और डेडिकेटेड सर्वर है। हम इन तीनों को देख लेते हैं कि ये तीन कैसे, पहले डायग्राम को देख लेते हैं फिर इन पे बात करते हैं। शेयर्ड होस्टिंग में आपके पास एक सर्वर है, उससे आप सबको डिवाइड किया हुआ है, यानी आपके आपने गोडैडी से, नेमचीप से ये होस्टिंग्स परचेज कर ली है। अब मैं नेमचीप के एफिलिएट लिंक्स भी दे रहा हूँ, उनके ऊपर भी मैं काम कर रहा हूँ, तो आ, ये कहना मेरे लिए शायद अच्छा नहीं है कि नहीं अच्छा, लेकिन इनका कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। शेयर्ड होस्टिंग में आपको सर्वर जो है ना, वो आपकी जो होस्टिंग है, फॉर एग्जांपल आप एक अपार्टमेंट में हैं और एक जो अपार्टमेंट है उसमें, या फॉर एग्जांपल आप एक घर में और घर में ना पांच रूम है, तो पांचों रूमों को डिवाइड किया हुआ है, आप ऐसा समझ लें, ये आपकी शेयर्ड होस्टिंग है। अगर आपकी ट्रैफिक फॉर एग्जांपल एक ऐसी वेबसाइट आपने क्रिएट कर लिया और वो सक्सेस हो गई और आपकी ट्रैफिक जो है वो वन यूज़र से एक्सीड कर गई है, एक लाख यूज़र्स आपके पर मंथ हो रहे हैं, तो वो आपकी जो होस्टिंग होगी ना, शेयर्ड होस्टिंग, वो उसे हैंडल नहीं कर पाएगी। फिर आपको और एक्सपेंसिव आपको लेनी पड़ेगी शेयर्ड होस्टिंग, आपको अपने जो होस्टिंग है उसको इंक्रीज करना पड़ेगा। तो यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि शेयर्ड होस्टिंग में आप आपकी अकेले का V P S नहीं होता, एक V P S होता है, उसे छोटे छोटे पीसेस करके कह लें और उनको डिवाइड कर दिया जाता है। तो ये हो गया एक घर की, एक घर में आप एग्जांपल समझ लें कि घर में घर में अलग अलग रूम्स में ऐसा कर दिया जाता है। लेकिन अभी वेब V P S hosting पे आ जाएं। V P S hosting में आप देखेंगे कि आपके लिए अलग V P S जो सर्वर्स हैं उनको क्रिएट कर दिया जाता है और आप उनको खुद ही जो आपके आपके पास जो एक V P S server है उसके ऊपर आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स होस्ट कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपने वेबसाइट पे ले लिया एक फाइव डॉलर वाली digital ocean से पर मंथ उसको पे करेंगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं ना। तो आपको फिर चाहिए कि आपके पास अगर पंद्रह बीस वेबसाइट्स तो आप फिर दस डॉलर पंद्रह डॉलर वाली ऐसी कोई होस्टिंग परचेज कर लें। या अगर आप आपके पास कस्टमर्स हैं, फॉर एग्जांपल आप वेबसाइट्स डेवलप करके दे रहे हैं तो आपके पास कस्टमर जिनको होस्टिंग आप आप ही प्रोवाइड करके दे रहे हैं, तो आप इससे पैसे भी कमा सकते हैं। दस डॉलर की, बीस डॉलर की, तीस डॉलर की अगर आप दे रहे हैं होस्टिंग होस्टिंग ले रहे हैं तो आप किसी से एक थाउजेंड रुपये भी चार्ज कर रहे हैं तो थाउजेंड रुपये पर मंथ थर्टी थाउजेंड रुपये बन जाते हैं। तो अगर आप थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करके दो तीन हज़ार इन्वेस्ट करके तीस हज़ार तक भी कमा रहे हैं तो ये भी एक सेंस बनता है, मेक सेंस बनता है ना। तो shared hosting V P S hosting में ये फ़र्क है कि आपके पास जो सर्वर है और ये जो सर्वर है V P S server जो है ये ऐसा होता है कि आपके पास ऐसा कर ले कि आपके पास एक अपार्टमेंट है, अपार्टमेंट में डिफरेंट डिफरेंट जो है वो जो एक अपार्टमेंट की बिल्डिंग है उसमें डिफरेंट अपार्टमेंट्स हैं। आप इसको एग्जांपल ले दें तो फिर वो जो आपका घर होगा ये आपका एक सर्वर आपका घर बन जाता है, आप अपने घर में कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा समझ लें। और उसके बाद डेडिकेटेड सर्वर जो होता है वो शेयर्ड होस्टिंग वाले परचेस करके बड़ी बड़ी कंपनी उसको परचेस करके फिर उनको डिवाइड करके फिर इसी तरह हम लोगों को शेयर्ड होस्टिंग परचेस सेल करते हैं। और फिर हम जाते हैं, क्योंकि प्रोग्रामिंग का नॉलेज नहीं होता, थोड़ी सी लिनक्स कमांड नहीं आती, तो फिर हम जाके उनसे ले लेते हैं और फिर हर मंथ हमें पाँच डॉलर छः डॉलर दस डॉलर देने पड़ते हैं। तो यहाँ पे अगर आपके पास ज़्यादा, अगर आपने एक वेबसाइट चलानी है तो फिर आ, कोई अगर आप एक ब्लॉग चला रहे हैं, एक ही ब्लॉग पे आप काम कर रहे हैं, तो फिर आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि V P S hosting ले, बस आप एक वर्डप्रेस पे अपनी वेबसाइट बनाएं, अपना जो होस्टिंग है वो नेम चीप से, गोडैडी से, ब्लू होस्ट से, होस्टगेटर से, किसी से भी परचेज कर लें जो होस्टिंग कंपनीज है उनसे परचेज करने के बाद आप अपनी जो ब्लॉग है उसको रन करते रहें। और डेडिकेटेड सर्वर जो है वो ये शेयर्ड होस्टिंग वाले परचेज जो कंपनीज है वो परचेज कर लेती है, फिर उसमें कुछ प्रोग्रामिंग कुछ एडिंग करके फिर उनको अलग अलग पार्ट्स में हम लोगों पे बेचती हैं। तो ये मैं ये नहीं कह रहा कि वो सारे काम गलत कर रहे हैं, वो सारे काम वो उनका बिजनेस है, वो बड़ा इंटेलिजेंट काम कर रहे हैं, वो एक बिजनेस कर रहे हैं। तो ये हो गया शेयर्ड होस्टिंग, V P S hosting और डेडिकेटेड सर्वर की बात। अब हमारे लिए बेस्ट कौन सा है? बेस्ट हमारे लिए shared hosting ten thousand for example है, ये टेन थाउजेंड रुपीज़ आपसे पर मंथ चार्ज कर रहे हैं एक वेबसाइट के लिए, एक सी पैनल दे रहे हैं, एस एस एल अगर आपने अपनी जो वेबसाइट है उसे सिक्योर करना है एस एस एल के लिए आपसे वो एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे। होस्टिंग जो है वो Hosting divide in a lot of people. आपकी जो होस्टिंग है, जो जो सर्वर है आपके पास, वो बहुत से लोगों में डिवाइड होता है, और अगर आपकी वेबसाइट पे हो ट्रैफिक आ गई है तो वो जो दूसरे हैं ना, वो जो दूसरे आपके साथ जिन्होंने होस्टिंग शेयर की हुई है, तो वो उनको बिना झटका दे देगी, क्योंकि उनकी वेबसाइट घिर जाएगी, स्लो हो जाएगी, कुछ भी ऐसा हो सकता है। तो इसलिए रेकमेंड ये है कि आप V P S use करें। अगर आपके पास एक ही वेबसाइट है तो फिर आप शेयर्ड होस्टिंग यूज़ कर सकते हैं। V P S की तरफ जाए तो आपके चार्जेस भी जो है वो भी कम होते हैं, सिक्स थाउजेंड पर मंथ। आप फॉर एग्जांपल, ये एग्जांपल्स है, six thousand rupees per month कर लें। अनलिमिटेड वेबसाइट्स और ब्लॉग्स हैं, वेब माइन आपको मिल जाता है, जैसे सी पैनल में आप काम करते हो इस तरह वेब माइन में काम कर सकते हैं। ये वर्डप्रेस के लिए बात कर रहा हूँ। फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है, फिर आप ईमेल्स ले सकते हैं, फिर आप S M T P email marketing भी कर सकते हैं, उसी से कर सकते हैं। तो एक लिए ये एक अलग चला जाता है, लेकिन V P S यहाँ पे बेस्ट हो जाता है मेरे व्यू के मुताबिक। तो फिर डेडिकेटेड सर्वर हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते, वो एक्सपेंसिव होते हैं, इसलिए उसके ऊपर बात नहीं करने वाला मैं। तो उसके बाद लास्ट स्टेप जो है हमारा how website works है, वेबसाइट्स जो है वो काम कैसे करती हैं। यहाँ पे ये आपको खूबसूरत लड़की दिखाई दे रही है, ये सर्वर को रिक्वेस्ट भेज रही है कि मुझे यूट्यूब डॉट कॉम चाहिए। तो यूट्यूब डॉट कॉम जो है सर्वर जो है वो पी एच पी में एक कोड लिखा हुआ है, या फ्लास्क में या वर्डप्रेस में किसी बैकएंड की वेबसाइट में एक कोड लिखा हुआ है, तो वो कोड जो है वो उसको तक सर्वर जो है फिर वो डिफाइन करता है और फिर उसको रिक्वेस्ट भेज देता है, ये लो जी आपकी यूट्यूब डॉट कॉम की वेबसाइट रही। रिक्वेस्ट भेजती है लड़की, वो उधर से वापस भेजती है। तो एक लॉगिन पेज भेज दिया, ये ला रहा आपका लॉगिन पेज। फिर लॉगिन जब आप करते हैं, फिर यूट्यूब में लॉगिन करते हैं या फेसबुक में लॉगिन करते हैं, तो रिक्वेस्ट जो है वो वापस चली जाती है। तो फिर पी एच पी जो है वो कहता है सब्र कर जाएं, या फ्लास्क कहता है सब्र कर जाएं, मैं अभी आपकी जो वेबसाइट है जो आपने रिक्वेस्ट भेजी है उसको ज़रा सर्च कर दूँ। फिर वो उसको सर्च करता है, फिर जब वो अप्रूव कर देता है तो फिर वो वापस उसको रिटर्न कर देती है और कह देती है, फिर वो उसको रिकॉर्ड कर देता है, जो आपका ब्राउज़र होता है वो रिकॉर्ड करके आप जो देखना चाहते हैं वो आपको शो करवा देता है। कोडिंग को वो देख लेता है, फिर आपको रिकॉर्ड करके आपका जो ब्राउज़र है वो आपको आपकी जो पेज आप देखना चाह रहे हैं वो आपको शो करवा देता है। तो ये थी V P S का कॉन्सेप्ट के मैं सिर्फ आपको सिर्फ शेयर करना चाह रहा था कि V P S होता क्या, कौन सा V P S हमारे लिए बेस्ट है, कौन सा हमारे लिए बेस्ट नहीं है। सिंपल सा व्यू ये है, बात ये है कि अगर आप एक ही वेबसाइट होस्ट करना चाह रहे हैं तो फिर आप शेयर्ड होस्टिंग परचेज कर लें। अगर आप एक ब्लॉग रन कर रहे हैं तो, अगर आप ब्लॉग नहीं रन कर रहे, अगर आपके पास मल्टीपल वेबसाइट्स है और आप अपने कस्टमर्स को भी देख रहे हैं, आप पैसे भी उससे कमा रहे हैं, तो फिर आपके लिए V P S best है। कुछ दोस्तों को सब कुछ मालूम होगा, लेकिन ये उन बिगिनर्स के लिए जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं था, क्योंकि बहुत सारे ईमेल्स आई थी। और अगर आपने देखना है कि वर्डप्रेस वेबसाइट जो है वो digital ocean पे कैसे होस्ट करते हैं, तो उसकी वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। तो प्लीज़ ये वीडियो आप अपने दोस्तों से शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें अगर इस वीडियो से आपको एक परसेंट भी बेनिफिट मिला है तो। Thank you very much for watching this video. Please don't forget to subscribe my channel and hit the like button. Thank you very much.